उत्तर प्रदेश के कानपूर में भड़की हिंसा के चार दिन बाद पैगंबर महुंबत पर अपमाज जनक ट्विट करने के आरोप में भाजपा के एक नेता को ग्रफतार कर लिया गया है आपको बता दे कि भाजपा यूद बिंग के पदा अधिकारी हरसे सिर्वास्तों अपने आपत्ती जनक पोष्ट के जरीए मोहौल खराब करने की कोशिश कर रहे थे ग्रफतार नेता हरसे सिर्वास्तों भाजपा की युवा साखा के सदस्य और चात परिसत के सदस्य है कपूर के सिर्व पोलिस अधिकारी विजय सिंग मीडा ने बताया उनकी पोष्ट आपत्ती जनक थे पोलिस ने तत्काल कारिवाही की और संबंदित धारों के तहत मामला दर्ज किया जिसके बाद उन्हें गिरफतार को लिया गया है उन्होंने कहा सरगार की नीती बहुत इसपष्ट है अगर कोई सामप्रदाय की सद्भावना को विगारने की कोशिश करता है तो निसपच और सक्त कारिवाही की जाएगी अपनी पार्टी के नेताओं दोरा की गई टिपड़ियों पर अधिकतर अंतरराश्टी प्रतक्रिया का सामना कर रही भाजपा ने नुपुर सर्मा को तुरंत में लंबित कर दिया और नवीन कुमार जिंदल को पैगंबर पर उनकी टिपड़ी के लिए निश्कासित कर दि हैं जिन में CCTV फुटेज और मोबाइल फोन में कैड वीडियो भी शामिल है आपको बता दे कि मुखे आरोपी जपर हया सहीत 50 से अधिक लोगों को अब तक गिरफतार किया गया है और हिंसा के सलसले में 1500 से अधिक नामित और अग्यात लोगों के खिलाफ मामला दर्च किया है जिस में से 40 से अधिक घायल हो गए थे विरी रूपोर्ट आई पियां